भगवान का नाम लो, kirtan करो या जप करो, पहले उनको खड़ा करो मन से। अगर आप कहें देखा तो है ही नहीं, उनको कैसे खड़ा करें, तो भगवान ने ये नियम बना दिया, मन से जो मन में आए वो रूप बना लो। सकृत जदंग प्रतिमांतराहिता मनोमयी भागवतीम ददौ गतिम। दसम स्कंद के बारहवें अध्याय का उनतालीसवां श्लोक। तुमको जैसा अच्छा लगे रूप बना लो, भगवान कहते हैं मैं उसको अपना ध्यान मान लूंगा। कितनी बड़ी कृपा। एक दिन का भगवान, एक साल का भगवान, दस साल का भगवान, हजार साल का भगवान, लंबा भगवान, छोटा भगवान, ठिगना भगवान, काला भगवान, गोरा, जो मन में आए बना लो। और जो मन में आए कपड़ा पहनाओ, मन ही मन से, खरीदना नहीं है। नहीं कहोगे हम तो हीरे की माला पहनाना चाहते हैं, बहुत गरीब है। मन से अलौकिक हीरों की माला पहनाओ। और उनसे कुछ मांगो मत, न संसार मांगो, न संसार से उद्धार मांगो, मोक्ष भी न मांगो, प्रेम मांगो, दर्शन मांगो। उनका दर्शन मिले, उनका प्रेम मिले तो उनकी सेवा करें। हमारे देश में जितनी भक्ति की स्थिति दिखाई पड़ती है, 99% संसार मांगने जाते हैं मंदिरों में, तीर्थों में। तिरुपति के मंदिर जा रहे हैं, वैष्णो देवी जा रहे हैं, अमुक देवी जा रहे हैं, अमुक हनुमान जी के यहाँ जा रहे हैं। क्यों?
हमारी नौकरी लग जाए, हमको बेटा हो जाए, हमको ये संसार मांगने। अरे अनंत बार स्वर्ग के राजा बन चुके हैं सब जीव। ये लखपति, करोड़पति, अरबपति बनकर क्या मिल जाएगा? जो अरबपति हैं उनसे जरा पूछो क्या हाल है। अजी नींद की गोली खा के तो सो पाते हैं, ये हाल है हमारे। तो भगवान से कुछ मांगो मत, रो कर पुकारो, उनका दर्शन मिले, उनका प्रेम मिले, उनकी सेवा मिले। ये अपना उद्देश्य रखो, कामना नहीं। और केवल भगवान की उपासना करो और गुरु को साथ में रख लो। ये दोनों शुद्ध हैं। ये कान फूंकने वाले गुरु नहीं, जो श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ महापुरुष कहीं मिल जाए तो उनके ध्यान और भगवान के ध्यान से अंतःकरण शुद्ध होगा। जैसे गंदे कपड़े में शुद्ध जल लगाओ तो गंदगी छूटेगी, गंदा जल लगाओगे तो और गंदा होगा। तो इस प्रकार भगवान के नाम के साथ स्मरण अवश्य करो। पहले भगवान का roopdhyan करो, फिर उनका नाम लो, और चाहे कभी नाम मत लो, खाली स्मरण करो और उनके दर्शन की व्याकुलता बढ़ाओ, बस भगवत प्राप्ति हो जाएगी। और जब इंद्रियां हैं तो उनको भी लगाए रहो भगवान में, अच्छा है। रसना से भगवान का नाम गाओ, कान से संतों की वाणी सुनो, भागवत सुनो, लेकिन मन से स्मरण अवश्य करो। ये रट लो।
तुम आत्मा हो, शरीर नहीं हो। ये शरीर तुम्हारा है, तुम शरीर नहीं हो। जब देखते हो एक मर गया, मर गया माने क्या? शरीर से चला गया। वो कौन चला गया? आत्मा। वो हो तुम और भगवान के अंश हो, दास हो। भगवान का आनंद तुमको मिलेगा तब परिपूर्ण बनोगे। संसार का आनंद तो अनंत जन्म मिल चुका, वहीं के वहीं खड़े हैं। तो roopdhyan पूर्वक भगवान का नाम संकीर्तन, ये साधना सर्वश्रेष्ठ है। उनके मिलने की परम व्याकुलता, वो प्यास बढ़ानी होगी, आंसू बहाना होगा, तब अंतःकरण शुद्ध होगा, तब गुरु दीक्षा देगा। ऐसे नहीं देगा असली गुरु। जब क्लीन स्लेट हार्ट हो जाएगा, शुद्ध हृदय, तब गुरु कान में मंत्र देगा, या ऐसे ही चिपटा लेगा, या आंख से दे देगा, बस तुरंत भगवत प्राप्ति। अब अंतःकरण शुद्ध करने में एक साल लगे, दस साल लगे, एक जन्म लगे, दस जन्म लगे, ये तुम्हारे ऊपर निर्भर है। जितना अधिक मन लगाने का अभ्यास करोगे उतने जल्दी होगा। लेकिन मन को ही उपासना करना है और roopdhyan सबसे प्रमुख है, इसका सर्वत्र अभ्यास करो। यहां से घर जा रहे हो, हाँ, श्याम सुंदर को अपने हृदय में सोचो, हमारे हृदय में आ जाओ। आ गए, हाँ, अब मैं जा रहा हूं। पंद्रह मिनट बाद फिर हमारे हृदय में बैठे हो, हाँ बैठे हैं। ये बार बार रियलाइज करो, महसूस करो, सोचो, ये फैक्ट है। वेद कह रहा है, द्वासुपर्णा सौजा सखाया। भगवान आपके हृदय में बैठे हैं, आपके आइडियाज नोट करते हैं, कर्म का फल देते हैं।
ये मानो तो बार बार अभ्यास करने से पक्का हो जाएगा। फिर तो आप लोग ऐसे चलेंगे, ऐ, मेरे बराबर कौन है? अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक भगवान मेरे हृदय में बैठे हैं। देखो एक करोड़पति, एक अरबपति कैसे अकड़ के चलता है। हम मैं अरबपति हूं, मैं कलेक्टर हूं, कमिश्नर हूं, गवर्नर हूं, प्राइम मिनिस्टर हूं। अरे तुम क्या हो? मेरे हृदय में तो अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक भगवान बैठे हैं। ऐसी फीलिंग होने लगे। सर्वत्र उनको देखो, किसी को कष्ट न दो, गलत वाक्य निंदा न सुनो न करो। सब में वही भगवान बैठे हैं। दीनता, नम्रता, सहनशीलता बढ़ाओ, तब अंतःकरण शुद्ध होगा, तब लक्ष्य की प्राप्ति होगी।
राधे।